Hello friends, welcome back to my channel Deep_Classes, जिसमें हम आज जानेंगे संरचनात्मक भाषाविज्ञान के नाम, अधिक्रमीय व्याकरण का तात्पर्य और संरचनात्मक भाषाविज्ञान का भाषा शिक्षण पर प्रभाव। आज हम इन तीनों टॉपिक्स को कवर करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आते हैं संरचनात्मक भाषाविज्ञान के अन्य नाम पर। तो आधुनिक भाषाविज्ञान के जनक सस्यूर ने सर्वप्रथम भाषाविज्ञान के इन प्रकारों की ओर भाषा शास्त्रियों का ध्यान दिलाया था। संरचनात्मक पद्धति वर्णनात्मक भाषाविज्ञान की अगली कड़ी है। इसमें भाषा के विभिन्न तत्वों के पारस्परिक संबंधों को लेकर अध्ययन किया जाता है। भाषा के विभिन्न तत्व एवं रूप एक दूसरे से परस्पर संबद्ध होते हैं। यह संबद्धता रचना की क्रममूलता में होती है या स्थित मूलकता में। इन दोनों प्रकारों से भाषा की सापेक्ष सिद्ध विवेचना की जाती है। लियोन्स ने कहा है कि किसी भाषा को संबंधों की एक प्रणाली या अतः ग्रथित प्रणाली का एक विन्यास मात्र कहा जा सकता है। ब्लूमफील्ड, स्पीर, फ्रेजबोआ आदि भाषा वैज्ञानिकों की रचनाओं में संरचनात्मक भाषाविज्ञान के बीज दिखाई पड़ते हैं। जॉलिस देरिस ने संरचनात्मक भाषाविज्ञान नामक पुस्तक लिखकर इसके सिद्धांत स्थापित किए। कुछ भाषा वैज्ञानिक इसे भाषा का गणित कहना उचित समझते हैं। इसके अंतर्गत प्रकार्य का महत्व है। इसमें रूप की अभिव्यक्ति तथा अर्थ को वस्तु का धरातल भी कहा जा सकता है।
आधुनिक भाषा विज्ञान भी कहते हैं। सस्यूर ने इसके दो भाग बताए हैं, रूप क्रमात्मकता या रूप तालिकात्मक तथा विन्यास क्रमात्मक। अतः इसे अनेक नामों से अभिहित किया गया है, जैसे टैग्मीमिक्स, टैक्सोनॉमिकल, सिस्टमिक आदि भी कहते हैं। दूसरा टॉपिक आता है अधिक्रमीय व्याकरण का तात्पर्य। तो भाषा के सबसे छोटे स्तर से लेकर बड़े स्तर तक के व्याकरणों का एक निश्चित पिरामिडीय ढांचा होता है, जिन्हें अधिक्रमीय व्याकरण कहा गया है। ध्वनि संरचना से लेकर वाक्य संरचना के उत्तरोत्तर क्रम को निम्न आरेख द्वारा समझा जा सकता है, जैसे वाक्य संरचना, फिर उपवाक्य, पदबंध, शब्द संस्कार, रूप और ध्वनि। अमेरिकी भाषा वैज्ञानिक कैथरीन एल पाइक को अधिक्रमीय व्याकरण का जनक माना गया है, क्योंकि उन्होंने टी टैगमिसिक नामक उपागम का प्रवर्तन किया, जहां ब्लूमफील्ड उपवाक्य को प्रबंध के घटकों में विभाजित करते हैं, वहीं पाइक इन पाबंदों को प्रकार्यात्मक शब्दों की सूची के साथ सूचित करते हैं। इस प्रकार वह स्थान अथवा उसमें आने वाली अन्य भाषिक इकाइयों, रूप, पद, शब्द के योग को वह अधिक्रम कहते हैं। इसे निम्न आरेख द्वारा समझा जा सकता है, जैसे स्थान, प्रकार्य, वर्ग, संगति। तो प्रकार्य से कर्ता की भूमिका की आदि सूचना प्राप्त होती है, जैसे खाया, हंसा, खेला आदि। स्थान से संरचना के घटक के स्थान का पता चलता है। इकाइयों का वह समूह जो कर्ता के स्थान पर आता है वह वर्ग कहलाता है। जैसे कर्ता के स्थान पर संज्ञा शब्द मोहन जा रहा है, वह घर जा रहा है। संगति में शब्द अन्विति वाक्य, अन्विति आदि विशेषताएं आती हैं।
वस्तुतः पाइक भाषा विज्ञान को वाक्य विश्लेषण से व्यापक मानते हैं। उनके अनुसार भाषा विश्लेषण के तीन स्तर हैं। स्वनिम विज्ञान, व्याकरण, जो कि वाक्य से ऊपर की संरचनाओं अर्थात प्रोक्ति, भाषण, संलाप, एकालाप, कहानी, गद्यांश, काव्यांश, पैरा आदि को भी विश्लेषण में शामिल करता है। और तीसरा है संदर्भ, जिसमें संप्रेषण, घटनाक्रम, सामाजिक अस्मिता आदि कारक जुड़ जाते हैं। वस्तुतः भाषा की सभी इकाइयों का वास्तविक क्रम होता है। यह क्रम व्याकरणिक स्तर पर निर्धारित होता है। जैसे तुम पत्र लिख रहे हो, यदि इस वाक्य का क्रम उलट दिया जाए तो वाक्य का सही विश्लेषण नहीं कर पाएंगे। जैसे हो रहे लिख पत्र तुम। अतः भाषा की कोई भी संरचना हो, उनका क्रम निश्चित होता है। उनके अंतर्गत हम व्याकरणिक इकाइयों के तथा शाब्दिक इकाइयों के विश्लेषण से भाषा विश्लेषण कर सकते हैं। इसके लिए मन में अंकित अर्थ हो जाने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि कथन की भाषाई, व्याकरणिक, शाब्दिक अर्थ आदि से वाक्य का विश्लेषण किया जा सकता है। अतः वाक्य को भाषा की सबसे महत्तम सार्थक इकाई माना गया है। वाक्य एक संरचना है, ना कि किसी का घटक। इस आधार पर कहा जा सकता है कि अधिक्रमीय व्याकरण का अध्ययन संरचनात्मक भाषाविज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। हमारा तीसरा टॉपिक है संरचनात्मक भाषाविज्ञान का भाषा शिक्षण पर प्रभाव। तो भाषा तत्वों की व्यवस्था से संबंधित व्याख्या को संरचनात्मक भाषाविज्ञान कहते हैं। संरचनात्मक भाषाविज्ञान के अंतर्गत संरचनात्मक पद्धति से विवरण के आधार पर भाषा का विश्लेषित किया जाता है। भाषा की संरचना उसके अंगों तथा तत्वों से होती है।
ध्वनि, शब्द, वाक्य तथा अर्थ भाषा के अंग हैं। संरचनात्मक भाषाविज्ञान भाषा के अंगों का विश्लेषण करता है। अतः भाषा शिक्षण के लिए सर्वाधिक आवश्यकता भाषा के रूप का ज्ञान होना है। भाषा अधिगम के दो आयाम हैं। पहला, भाषा के संरचना संबंधी नियमों की क्षमता, जिससे वक्ता संरचनात्मक दृष्टि से सही वाक्यों की रचना कर सके, और दूसरा, उनके प्रयोग संबंधी नियमों की दक्षता, जिससे वक्ता अपने भावों को सामाजिक संदर्भ में सही रूप से अभिव्यक्त कर सके। पहले का संबंध भाषिक संरचना की क्षमता से है तथा दूसरे का संबंध भाषा प्रयोग से। भाषा प्रतीकों की व्यवस्था है। इस व्यवस्था का विश्लेषण ही संरचनात्मक भाषाविज्ञान का क्षेत्र है। भाषाविज्ञान के संदर्भ में व्यतिरेकी विश्लेषण दो भाषाओं के बीच के संबंधों को विश्लेषित कर भाषा सीखने में सहायता करता है। भाषिक संरचना को मातृभाषा भाषी बिना व्याकरणिक व्यवस्था में समझे अधिगम कर लेते हैं। उसे भाषा की संरचना का ज्ञान नहीं रहता। यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, जिसे संरचनात्मक भाषा विश्लेषण के द्वारा समझा जा सकता है। अन्य भाषा शिक्षण के लिए सबसे आवश्यक वस्तु सीखने वाली भाषा की संरचनात्मक व्यवस्था को जानना है। साथ ही प्रयोग की भाषा और सीखने की भाषा के आपसी संबंधों को दर्शाने वाली प्रक्रिया के द्वारा भाषा शिक्षण का कार्य पूर्णतः संपन्न हो सकता है। यदि भाषिक संरचना का ज्ञान नहीं होगा तो वाक्यों की संरचना करते समय अशुद्धि हो जाएगी। मैंने आज वहाँ नहीं जाना, तूने वह काम क्यों ना करे। उपयुक्त वाक्य भाषा में स्वीकार्य नहीं है, क्योंकि कहीं भाषिक नियमों का उल्लंघन है तो कहीं वाक्यों के मानक प्रयोग का ध्यान नहीं रखा गया। संरचनात्मक भाषाविज्ञान ने भाषा शिक्षण के लिए एक विस्तृत सुविधाजनक द्वार खोल दिया है।
तो इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यहीं खत्म होता है, जिसमें हमने जाना संरचनात्मक भाषाविज्ञान के अन्य नाम, अधिक्रमीय व्याकरण का तात्पर्य और संरचनात्मक भाषाविज्ञान का भाषा शिक्षण पर प्रभाव। अपने नेक्स्ट वीडियो में हम MHD-7 के चैप्टर 5 के क्वेश्चन आंसर को जानेंगे। तब तक के लिए अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.